तो एक बार फिर से दोस्तों आपका हमारे YouTube channel Anil study centre में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में दोस्तों इस चैप्टर का सेकंड पार्ट, फर्स्ट पार्ट में मैंने आपको यहाँ पर थ्योरी कवर कराई हुई थी और इस पार्ट में आपके जो भी क्वेश्चन है न्यूमेरिकल है उनको कराने वाला हूँ। तो दोस्तों वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, पूरा लास्ट तक देखिएगा। यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा और वीडियो को अभी का अभी लाइक एंड शेयर भी कर दीजिए। अब दोस्तों देखिए, यदि आप मैथ की वीडियो चाहते हैं तो हमारे दूसरे चैनल Anil G Techno को भी सब्सक्राइब करें, वहाँ पर आपको मैथ के सभी वीडियो मिल जाएंगे। वहाँ पर आप मैथ के जाके अपना work and time, circle chapter, triangle chapter, height and distance सभी आपके डाउट क्लियर हो जाएंगे। पूरा पूरा मैंने सॉल्व कराया हुआ है, एक बार जाके जरूर देखें Anil G Techno. तो चलिए गाइस आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम ANIL KUSHWAHA और आप देख रहे हैं Anil Study Centre. तो पहला नंबर क्वेश्चन देखते हैं। वीडियो लेट से आ रही, दो दिन मैंने वीडियो नहीं डाला तो उसके लिए सॉरी बोलना चाहूँगा, थोड़ा बिजी था। तो अब देखिए पहला नंबर क्वेश्चन यहाँ पर क्या है, उत्तल लेंस के समान आकार का प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए लेंस के मुख्य अक्ष पर वस्तु को रखना होगा। तो यहाँ पर उत्तल लेंस में ऐसी कौन सी स्थिति होती है जिसमें आपका जो वस्तु की लंबाई है और जो आपकी प्रतिबिंब की लंबाई है समान होती है। तो मैंने एक कंडीशन बताया था, जब दोस्तों आपका वस्तु कहाँ पर होती है, एट टू एफ पर, वस्तु कहाँ पर होती है, टू एफ पर। लेंस की फोकस दूरी से दो गुने पर जब आपकी वस्तु होती है तो आपका वहाँ पर क्या होता है कि जो वस्तु की लंबाई होती है और जो यहाँ पर आपके प्रतिबिंब की लंबाई होती है वह दोनों क्या होती हैं, इक्वल होती हैं। तो यहाँ पर आपका वन का सी नंबर विकल्प राइट हो जाएगा। अब देखिए दूसरा क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है, एक लेंस को वस्तु के छपे पृष्ठ पर रखकर थोड़ा ऊपर उठाने से अक्षर बड़े दिखाई देते हैं, तो वस्तु लेंस से होगी। तो यहाँ पर आपको पता ना वस्तु लेंस से कहाँ पर होगी, मतलब कि जो वस्तु की दूरी है वस्तु कहाँ पर रखी जाएगी। तो यहाँ पर देखिए आप जब लेंस लेते हैं तो छोटा बड़ा करते हैं तो यहाँ पर एक चीज़ आपने देखा होगा, आपको अक्षर कैसे दिखते हैं, सीधे दिखते हैं, अक्षर सीधे दिखते हैं। और सेकेंड बात दोस्तों यहाँ पर आपको क्या है कि वह लेंस कौन सा होता है, उत्तल लेंस होता है। लेंस कैसा होता है, उत्तल होता है। अब यहाँ पर उत्तल लेंस में ऐसा कौन सा प्रतिबिंब है जिसमें आपका सीधा प्रतिबिंब बनता है, तो वहाँ पर आपकी एक कंडीशन थी, जब आपका प्रतिबिंब, जब आपकी वस्तु कहाँ पर होती है, लेंस के प्रकाशिक केंद्र और फोकस के बीच में, तो वहाँ पर आपका जो प्रतिबिंब बनता है सीधा बनता है, आभासी बनता है और पूरा बनता है, फुल आपका बनता है। तो इसीलिए टू का डी नंबर विकल्प राइट हो जाएगा। अब यहाँ पर तीसरा क्या है, किसी उत्तल लेंस से बना प्रतिबिंब आभासी होगा। तो यहाँ पर उत्तल लेंस से ऐसी कौन सी कंडीशन है जब आपका प्रतिबिंब आभासी हो जाएगा। तो यहाँ पर वही जो मैंने भी आपको बताया, वस्तु फोकस और प्रकाशिक केंद्र के जब बीच में होती है तो आपका सीधा बनता है, आभासी बनता है और वस्तु से बड़ा प्रतिबिंब बनता है। तो यहाँ पर आपका थ्री का डी नंबर विकल्प राइट हो जाएगा। तो ये वाला आपको समझ में आ गया होगा। अब देखिए चौथा नंबर क्वेश्चन यहाँ पर आपसे क्या बोला जा रहा है, यदि किसी उत्तल लेंस की फोकस दूरी आपको एफ सेंटीमीटर दी गई है तो उसकी क्षमता आपको ज्ञात करनी है। तो आपको पता है जब भी आपकी फोकस दूरी सेंटीमीटर में होती है तो आपका क्षमता वाला फार्मूला क्या होता है, P बराबर हंड्रेड अपॉन एफ होता है। कब? जब आपकी फोकस दूरी किसमें होती है, सेंटीमीटर में। अब यहाँ पर यह ज्ञात करना है कि आपका प्लस का होगा कि माइनस का होगा। तो यहाँ पर लेंस कौन सा है, उत्तल लेंस है। अब आपको पता है उत्तल लेंस में फोकस दूरी आपकी किसमें होती है, पॉजिटिव। तो यहाँ पर आपकी ये पॉजिटिव हो जाएगी। फोकस दूरी पॉजिटिव है तो आपकी क्षमता भी पॉजिटिव, यदि फोकस दूरी निगेटिव तो क्षमता क्षमता भी आपकी निगेटिव हो जाएगी। तो यहाँ पर आपका फोर का सी नंबर विकल्प राइट हो जाएगा। जो डी है यहाँ पर वह आपका डायोप्टर है, डायोप्टर का शॉर्ट फॉर्म यहाँ पर है। अब देखिए पाँच नंबर क्वेश्चन में आपसे क्या बोला जा रहा है, मीटरों में नापी गई फोकस दूरी के व्युत्क्रम को क्या बोलते हैं। तो वही दोस्तों है, अभी आपका सेंटीमीटर में था तो मीटर में नापी गई फोकस दूरी को यहाँ पर क्या बोलते हैं, पी के बराबर होता है। और पी क्या होता है, आपका लेंस की क्षमता होती है। तो फाइव का ए नंबर विकल्प राइट हो जाएगा। तो यदि अभी तक आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें जो लोग पॉलिटेक्निक की तैयारी कर रहे हैं। तो चलिए अब छठवें नंबर क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन है 20 सेंटीमीटर फोकस दूरी के अवतल लेंस के सामने लेंस से 30 सेंटीमीटर दूर पर रखी वस्तु के प्रतिबिंब की स्थिति ज्ञात करनी है। तो यहाँ पर आपको फोकस दूरी दी गई है अवतल लेंस की और वस्तु यू का मान दिया गया है, तो वी का मान आपको ज्ञात करना है। तो कुछ नहीं करना, आपको लेंस वाला फार्मूला लगाना। देखिए एफ का मान आपको माइनस का बीस सेंटीमीटर दिया है। क्यों माइनस लिया मैंने, क्योंकि अवतल लेंस है। अवतल लेंस में आपका चाहे एफ हो चाहे यू हो चाहे आपका वी हो, सभी कैसे होते हैं, निगेटिव ही होते हैं। यू भी आपका निगेटिव होगा। अब देखिए इसको सॉल्व करते हैं। सॉल्व करने के लिए one upon F is equal to one upon V minus one upon U, ये आपका लेंस में होता है। दर्पण में क्या होता है, आपका यहाँ पर प्लस लग जाता है। तो बस ये आपको याद रखना है, यहाँ पर लेंस में निगेटिव होता है। अब यहाँ पर देखिए क्या किया, यहाँ पर माइनस बीस एफ का मान दिया तो माइनस बीस हमने यहाँ पर रख दिया। आगे यू का मान माइनस तीस है, माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, तो हमने यहाँ पर प्लस लगा दिया और आगे हमने एक स्टेप बढ़ा दिया। अब इसको देखिए आपको लासा लेके सॉल्व करना है तो आपका आएगा माइनस दो माइनस तीन अपॉन आपका सिक्सटी। तो जब इसको सॉल्व करेंगे तो माइनस का एक बटे बारह आ जाएगा। वन अपॉन we बराबर माइनस का एक बटे बारह। जब दोनों पक्षों का व्युत्क्रम करेंगे तो वी बराबर कितना जाएगा, माइनस का बारह सेंटीमीटर। और आपको यही ज्ञात करना था कि यहाँ पर आपकी जो प्रतिबिंब की स्थिति क्या होगी, तो यहाँ पर बारह सेंटीमीटर की दूरी पर होगी, लेंस से बारह सेंटीमीटर की दूरी पर। तो देख लेते हैं कौन सा विकल्प यहाँ पर राइट होगा। तो यहाँ पर आपका माइनस का बारह आया था, तो यहाँ पर आपका सिक्स का बी नंबर विकल्प आपका राइट हो जाएगा। अब देखिए सेवन नंबर में आपका क्या है, सेवन नंबर में बोला जा रहा है एक उत्तल लेंस से पाँच सेंटीमीटर की दूरी पर स्थित एक वस्तु का प्रतिबिंब वस्तु की ओर उससे दोगुना बड़ा बनता है। तो यहाँ पर देखिए उत्तल लेंस से पाँच सेंटीमीटर की दूरी पर आपकी वस्तु स्थित है, तो यहाँ पर आपको यू का मान दिया गया है माइनस का पाँच सेंटीमीटर। अब आगे है यहाँ पर कि आगे दिया है वस्तु का प्रतिबिंब वस्तु की ओर ही बन रहा है, मतलब कि वस्तु का प्रतिबिंब किधर बन रहा है, वस्तु की ओर। और आपको पता है उत्तल लेंस में जब आपका प्रतिबिंब वस्तु की ओर ही बनता है, मतलब जिधर वस्तु होती है उधर ही साइड अगर आपका प्रतिबिंब बन रहा है तो आपका कैसा होता है, आभासी प्रतिबिंब बनता है, आभासी प्रतिबिंब बनता है। और मैंने आपको बताया हुआ जब भी आपका आभासी प्रतिबिंब बनता है तो एम का मान कैसा होता है, पॉजिटिव होता है। और जब भी आपका वास्तविक प्रतिबिंब बनता है तो यहाँ पर आपका एम का मान कैसा होता है, निगेटिव होता है। मैंने कई बार बताया हुआ है, अभी भी आप इसको नोट करके रख लीजिए। एम का मान मतलब आवर्धन प्लस होता है, कब, जब आपका आभासी होता है। वास्तविक होता है तो कैसा होता है, माइनस होता है, ये आप नोट करके रखिए। अब यहाँ पर आगे दिया गया है यदि वस्तु को उसी लेंस से 15 सेंटीमीटर की दूरी पर रख दिया है तो यहाँ पर आपको प्रतिबिंब की लेंस से दूरी ज्ञात करनी है। तो यहाँ से क्या निकालेंगे, पहले एफ निकालेंगे। एफ आपकी दोनों कंडीशन में सेम रहेगी। जब आपको एफ पता हो गई, आगे यू का मान दिया तो वी का मान आप आसानी से निकाल पाएंगे। देखिए कैसे सॉल्व करना है वो मैं अब आपको बताता हूँ। तो यहाँ पर देखिए, अब यहाँ पर सात नंबर क्वेश्चन, तो यू का मान क्या है, माइनस का पाँच, तो पाँच सेंटीमीटर दिया है। एम का मान प्लस क्यों लिया, क्योंकि आपका प्रतिबिंब कैसा बन रहा है, आभासी बन रहा है, इसलिए एम का मान प्लस टू लिया। अब यहाँ पर एक मैंने शॉर्ट वाला फार्मूला बताया था कि इसको याद कर लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। तो u बराबर क्या था, one minus m upon f into f, तो ये फार्मूला था। तो इसको देखिए u की वैल्यू माइनस पाँच रखेंगे, m की वैल्यू दो दो यहाँ पर दोनों जगह रख देंगे, तो यहाँ से f की वैल्यू पता चल जाएगी हमको दस सेंटीमीटर। तो यहाँ पर फोकस दूरी कितनी आ गई, दस सेंटीमीटर। अब फोकस दूरी दोनों कंडीशन में सेम रहेगी। अब आगे क्या हुआ कि यहाँ पर आपका सेकंड कंडीशन में u का मान कितना हुआ जा रहा है, माइनस का पंद्रह सेंटीमीटर। हमने इसको दे दिया u dash का मान। तो अब यहाँ से अब जब ये u dash है तो हम लोग आगे v dash का ही मान निकालेंगे, v ना मान के हम लोग क्या मानेंगे, v dash मानेंगे। तो यहाँ पर फार्मूला लगा देना है, f का मान दस आपको पता है, u का मान पता है माइनस का पंद्रह, तो माइनस माइनस का हो जाएगा प्लस हो जाएगा। अब इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो यहाँ से आपका वन अपॉन वी डैश बराबर वन अपॉन थर्टी आएगा। जब दोनों पक्षों का व्युत्क्रम करेंगे तो we dash बराबर तीस सेंटीमीटर। और यही आपको ज्ञात करना था कि यहाँ पर आपका we dash का मान कितना होगा, लेंस से यहाँ पर आपकी प्रतिबिंब की दूरी कितनी होगी, तो आपकी यहाँ पर तीस सेंटीमीटर। कैसा आया यहाँ पर तीस सेंटीमीटर, आपका तीस सेंटीमीटर। तो यहाँ पर देख लेते हैं कौन सा विकल्प राइट होगा। तो यहाँ पर आपका जो डी नंबर विकल्प है ये आपका राइट हो जाएगा। अब देखिए आठवां नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है यहाँ पर, लेंस से 10 सेंटीमीटर की दूर पर रखी वस्तु का प्रतिबिंब वस्तु से 10 सेंटीमीटर की दूरी पर पीछे वस्तु के पीछे बनता है, तो लेंस की फोकस दूरी। देखिए यहाँ पर आपसे बोला जा रहा है कि मान लेते हैं ये आपका लेंस है, आपका मान लेते हैं ये लेंस है, ये आपका लेंस है। अब आप देखिए कि लेंस में आपका ऐसा कौन सा लेंस है, उत्तल है कि अवतल है, जिसमें आपका वस्तु के पीछे प्रतिबिंब बनता है। तो पहले आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर आपका उत्तल लेंस में एक कंडीशन ऐसी होती है जिसमें आपका जो प्रतिबिंब होता है वह क्या है, वस्तु के पीछे बनता है। और अवतल लेंस की यदि बात करें, देखिए अवतल लेंस में इधर आपकी वस्तु होती है, प्रतिबिंब आपका आगे बनता है वस्तु के, इधर क्या है, वस्तु के पीछे प्रतिबिंब बनना है। तो जब आपका पीछे बनता है तो कौन सा लेंस होता है, उत्तल लेंस होता है। पहली बात तो यहाँ से ये आपकी क्लियर हो गई। अब आगे यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर आपकी वस्तु, ये आपका लेंस है और ये आपका लेंस है, वस्तु आपकी 10 सेंटीमीटर की दूरी पर है, ये आपकी 10 है। अब आगे है कि यहाँ पर आपका जो प्रतिबिंब बन रहा हुआ है वस्तु से 10 है, मतलब कि आपका प्रतिबिंब यहाँ पर बन रहा है, तो ये भी कितना है, ये आपका वस्तु से 10 है। तो यहाँ से देखिए वस्तु की कितनी, यू का मान कितना हो जाएगा, माइनस का 10। आगे यहाँ पर जो एफ का मान है, जो यहाँ पर आपका ये वी का मान है वो आपका और बढ़ जाएगा, 20 हो जाएगा। तो वही यहाँ पर आपका बताया गया। तो चलिए अब इसको सॉल्व करते हैं, 10 10 20 होके जुड़ जाएगा आपका। तो यहाँ पर देखिए यू का मान आपको दिया गया माइनस का 10 सेंटीमीटर, तो रख दिया। अब वी का मान 10 प्लस 10 आपका माइनस का 20 सेंटीमीटर हो जाएगा। अब यहाँ से देखिए सॉल्व करते हैं, फार्मूला आपको दिया है, यहाँ पर वैल्यू को पुटअप करेंगे तो देखिए वी का मान माइनस का 20 और यू का मान कितना हो जाएगा, माइनस का था तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। तो यहाँ से हम लोग सॉल्व करके देखिए यहाँ पर थोड़ा सा मैंने गलती की कि यहाँ पर गलती क्या की मैंने कि यहाँ पर माइनस एक, यहाँ पर प्लस दो होगा तो यहाँ पर आपका प्लस का एक आएगा, ये मैंने देखिए यहाँ पर हटाया नहीं हुआ। तो ये आपका एफ बराबर कितना आ जाएगा, 20 सेंटीमीटर आ जाएगा। और यहाँ से आपका यही फोकस दूरी का मान हो जाएगा एफ बराबर 20 सेंटीमीटर। ये वाला आप, ये वाला आप माइनस हटा लीजिएगा, ये वाला माइनस यहाँ पर नहीं होगा। चलिए तो ये आठवां नंबर आपको समझ में आ गया। यदि आपको समझ में आ गया तो वीडियो को तुरंत लाइक कीजिए, तुरंत का तुरंत लाइक कीजिए। अब देखिए नवा नंबर क्वेश्चन क्या दिया गया, क्वेश्चन में आपसे बोला गया है जीरो दशमलव बारह मीटर फोकस दूरी के उत्तल लेंस से वस्तु का तीन गुना वास्तविक प्रतिबिंब पर्दे पर प्राप्त करने के लिए वस्तु को लेंस से कितनी दूर यहाँ पर आपको रखना होगा। तो एम का मान दिया है, एफ का मान दिया है। अब यहाँ से हम लोग को किसका मान निकालना है, यू का मान। तो वही दोस्तों शॉर्ट वाला फार्मूला जो हम लोग का नवा नंबर का है वही हम लोग लगाएंगे। देखिए एफ का मान आपका जीरो दशमलव बारह मीटर है, अब प्लस में क्यों लिया, क्योंकि आपका उत्तल लेंस है। एम का मान माइनस तीन क्यों लिया, क्योंकि आपका यहाँ पर वास्तविक बोल रहा था और वास्तविक में आपका आवर्धन किसमें होता है, निगेटिव होता है, तो इसलिए माइनस तीन कर लिया। अब देखिए आगे यू का मान, यू बराबर क्या होता है, one minus M upon M into F. तो इस वाले फार्मूले को यहाँ पर पुटअप करेंगे हम लोग। तो देखिए इस वाले फार्मूले में वैल्यू रखते हैं तो एफ का मान जीरो दशमलव बारह और यहाँ पर वन, अब ये माइनस माइनस हो जाएगा प्लस और नीचे वाला माइनस आपका ऊपर कर देना है, तो चार बटे तीन इंटू जीरो दशमलव एक दो आ जाएगा। तो यहाँ से देखिए इसको काटेंगे तो आपका जीरो दशमलव चार इंटू चार तो आपका आ जाएगा जीरो दशमलव छः। तो ये आ गया आपका। अब जब आपका ये जीरो दशमलव छः आ गया, यही आपको ज्ञात करना था कि इसका आंसर कितना आएगा। तो यहाँ पर आपका आएगा जीरो दशमलव छः, जीरो दशमलव तीन चौको बारह, तो जीरो दशमलव जीरो चार होगा यहाँ पर, जीरो दशमलव जीरो चार होगा। एंड इसके बाद इधर आपको तब आप चार से मल्टीप्लाई करेंगे तो चार चौको सोलह हो जाएगा इधर। तो यहाँ पर कहाँ पर दो अंक के बाद दशमलव लगाएंगे तो यहाँ पर जीरो दशमलव छः आएगा। तो यहाँ पर एक चीज़ ये आपको सुधारना है, यहाँ पर मैंने शायद कैलकुलेशन पर ध्यान नहीं दिया, यहाँ पर आपको जीरो दशमलव जीरो चार करना है, तब आपका यहाँ पर आपका क्लियर आंसर आएगा, क्योंकि यहाँ पर दशमलव दो अंक के बाद है तो यहाँ पर भी आपका दो अंक के बाद ही लगाना पड़ेगा। तो चलिए ये आपका क्लियर हो गया नौवां नंबर। तो यहाँ पर आपका नौ नंबर का आंसर चेक कर लेते हैं कौन सा राइट होगा। तो यहाँ पर जीरो दशमलव छः मीटर, एक छः मीटर मतलब कि डी नंबर विकल्प आपका राइट हो जाएगा। अब देखिए दस नंबर में आपसे क्या दिया गया है, एक लेंस की फोकस दूरी प्लस की बीस सेंटीमीटर है, यदि इसके संपर्क में एक अन्य लेंस लगा दिया जाए तो इसकी सम्मिलित फोकस दूरी माइनस की चालीस सेंटीमीटर हो जाए, तो दूसरे लेंस की शक्ति ज्ञात करनी है। तो यहाँ पर देखिए आपको टोटल फोकस दूरी दी गई है और यहाँ पर एक लेंस की दी गई है, दूसरे ज्ञात कर लेंगे, जब दूसरे की फोकस दूरी ज्ञात हो जाएगी तो वहाँ से शक्ति आसानी से निकाल सकते हैं। तो देखिए कैसे सॉल्व करेंगे, यहाँ पर दस नंबर यहाँ पर देखते हैं कहाँ है। तो ये रहा आपका दस नंबर। देखिए एफ एफ वन का मान प्लस का बीस सेंटीमीटर दिया है और कैपिटल एफ मतलब कि ओवरऑल आपको माइनस चालीस सेंटीमीटर दी गई थी और एफ टू का मान निकालना, तो आपको जब थ्योरी पढ़ाई थी तो ये फार्मूला बताया था, जब आपका लेंस का समायोजन होता है तो ये आपका फोकस दूरी के लिए फार्मूला होता है। तो यहाँ से देखिए एफ टू का मान निकालेंगे तो इसको हम लोग इधर ले आएंगे तो ये भी आपका माइनस में हो जाएगा। जब इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ से कितना आएगा, वन अपॉन एफ टू बराबर माइनस का तीन बटे चालीस। तो यहाँ से एफ टू की वैल्यू निकालेंगे तो माइनस का चालीस बटे तीन हो जाएगा। तो ये अभी आपकी एफ टू की वैल्यू आ गई। अब यहाँ पर आपको पी टू पी की वैल्यू ज्ञात करनी, जो आपका दूसरा लेंस है उसकी क्षमता ज्ञात करनी। तो फोकस दूरी पता है क्या होता है, पी टू बराबर होता है हंड्रेड अपॉन एफ टू हो जाएगा। तो हंड्रेड अपॉन एफ टू दिया आपका तीन आ जाएगा ऊपर, अपॉन में चालीस और माइनस इधर लगा देंगे। जब इसको सॉल्व करेंगे तो आपका कितना आएगा, सात दशमलव पाँच डायोप्टर और माइनस का आएगा, यही आपका राइट आंसर हो जाएगा, माइनस का सात दशमलव पाँच डायोप्टर। तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा, माइनस का सात दशमलव पाँच। तो देख लेते हैं कौन सा विकल्प यहाँ पर राइट होगा। तो यहाँ पर आपका जो सी नंबर विकल्प है ये आपका राइट हो जाएगा, माइनस का सात दशमलव पाँच डायोप्टर। तो चलिए दसवां आपको समझ में आ गया, यदि आ गया तो वीडियो लाइक करें। अभी ग्यारह नंबर की ओर चलते हैं। अभिसारी किरणों के मार्ग में बीस सेंटीमीटर की बीस सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले अवतल लेंस को रखने पर किरणें लेंस से पंद्रह सेंटीमीटर पीछे अक्ष पर फोकस होती हैं। तो यहाँ पर देखिए जब आपका बीस सेंटीमीटर यहाँ पर फोकस दूरी है तो यहाँ पर आपका जो वस्तु का प्रतिबिंब है, जो आपकी किरणें हैं, कहाँ पर फोकस हो रही हैं, पंद्रह सेंटीमीटर। तो ये आपका वी का मान हो गया। अब यहाँ पर लेंस की अनुपस्थिति में किरणें फोकस होंगी तो वह आपकी यू पर ही होंगी। तो यहाँ पर आपको यू का मान ज्ञात करना है कितना होगा। तो देखिए ग्यारह नंबर को कैसे सॉल्व करेंगे, बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, कुछ ज़्यादा नहीं। देखिए एफ का मान माइनस का बीस सेंटीमीटर क्यों लिया, क्योंकि यहाँ पर आपका अपसारी लेंस है, अपसारी मतलब कि अवतल लेंस है, तो अवतल लेंस में एफ का मान माइनस होता है। अब वी का मान मैंने प्लस का पंद्रह लिया हुआ है। अब देखिए इसको सॉल्व करते हैं। अब यहाँ पर सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर देखिए अब इसको यहाँ से हम लोग सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर देखिए एफ का मान कितना है, माइनस का बीस, एफ का मान पंद्रह दिया है, माइनस वन अपॉन यू, तो यहाँ से वन अपॉन यू बराबर क्या हो जाएगा, ये आपका इधर आएगा तो ये आपका देखिए यहाँ पर कुछ अभी, हाँ तो चलिए हाँ सही है। देखिए यहाँ पर अब ये वन अपॉन यू माइनस का इधर आएगा तो किसमें हो जाएगा, प्लस में हो जाएगा, इसको इधर ले जाएंगे तो माइनस का हो जाएगा। तो ये आप इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर देखिए सात बटे साठ आ जाएगा। जब आपको इसका व्युत्क्रम करेंगे तो साठ बटे सात मतलब कि आठ दशमलव छः सेंटीमीटर आ जाएगा। और यही आपको ज्ञात करना था कि आठ दशमलव छः सेंटीमीटर इसका राइट आंसर होगा। तो चलिए, तो ये आपको ग्यारह नंबर भी समझ में आ गया होगा। तो अब बारहवें की ओर चलते हैं। देखिए बारहवें में क्या बोला गया है, किसी लेंस की वस्तु की लंबाई तथा उसके प्रतिबिंब की लंबाई का अनुपात एक अनुपात चार है, तो यू तथा वी में अनुपात ज्ञात करना। देखिए लेंस की वस्तु की लंबाई मतलब कि ओ रेशियो आई आपको एक अनुपात चार दिया गया है, तो यहाँ पर आपको you ratio we ज्ञात करना है कितना होगा। तो बिल्कुल इजी क्वेश्चन है। देखिए बारहवें नंबर को कैसे सॉल्व करेंगे यहाँ पर, तो यहाँ पर देखिए ओ अपॉन, अब यहाँ पर ओ रेशियो आई का मान एक रेशियो चार का दिया है, तो यहाँ से ओ अपान आई का मान कितना जाएगा, एक बटे चार आ जाएगा। अब यहाँ पर आवर्धन का फार्मूला पता है, एम बराबर I upon O is equal to V upon U. तो यहाँ पर देखिए एक काम यहाँ से ये कर देंगे, पहले एम हटा देंगे। अब यहाँ पर पहले सरल करने के लिए क्या कर सकते थे, दोनों पक्षों का हम लोग व्युत्क्रम कर देते, क्या कर देते, you upon we कर देते, इधर आपका ओ अपॉन आई कर देते, बिल्कुल आसान हो जाता है। अब यहाँ पर देखिए you upon we का मान आपको ज्ञात करना है, ओ अपॉन आई का पता है कितना, एक बटे चार, तो ये वन रेशियो का फोर रेशियो आपका यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा। मैंने क्या किया कि देखिए अब यहाँ पर ओ अपॉन आई है, यदि आई अपॉन ओ निकाले तो जस्ट रिवर्स हो जाएगा, चार बटे एक हो जाएगा। अब यहाँ पर इसका भी रिवर्स करेंगे तो फिर आपका रिवर्स हो जाएगा, तो ना करके आप इतना कर लीजिए, इतने में भी आपका हो जाएगा। तो यहाँ पर एक रेशियो चार, एक अनुपात चार यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पर देखते हैं आपका सी नंबर विकल्प राइट हो जाएगा, एक अनुपात चार। अब देखिए तेरह नंबर क्वेश्चन में आपसे क्या बोला जा रहा है, एक मोमबत्ती किसी पर्दे से नब्बे सेंटीमीटर की दूरी पर रखी है। देखिए एक ये आपकी मोमबत्ती है, इधर आपका पर्दा है, इनके बीच की दूरी कितनी है, नब्बे सेंटीमीटर है। आगे यहाँ पर क्या है कि बीस सेंटीमीटर की फोकस दूरी वाले फोकस दूरी पर उनके बीच रखे उत्तल लेंस से पर्दे पर वास्तविक और छोटा प्रतिबिंब बनता है। तो लेंस से यहाँ पर मोमबत्ती की दूरी मान लेते हैं, यहाँ पर लेंस है तो लेंस से यहाँ पर आपको मोमबत्ती की दूरी ज्ञात करनी। चलिए इसको हमने मान लिया एक्स। अब टोटल आपको नब्बे पता है तो ये कितना आ जाएगा, नब्बे माइनस एक्स हो जाएगा। क्यों? क्योंकि देखिए टोटल आपको इतना आपको नब्बे दिया गया है, इतना आपको टोटल नब्बे है और इतना आपको एक्स पता है तो इतना आप आसानी से निकाल लेंगे। और जो ये आपका पर्दा है यही तो आपका प्रतिबिंब यहीं पर तो आपका बनता है आके, तो ये आपकी प्रतिबिंब की दूरी हो गई, ये आपकी वस्तु की दूरी हो गई। अब देखिए इसको सॉल्व कैसे करेंगे।
तो आपका तेरह नंबर क्वेश्चन देखिए, माना लेंस से मोमबत्ती की दूरी आपकी एक्स सेंटीमीटर, तो लेंस से पर्दे की दूरी कितनी हो जाएगी नब्बे माइनस एक्स, और एफ का मान आपको बीस सेंटीमीटर दिया है, प्लस क्यों लिया क्योंकि आपका उत्तल लेंस है। अब देखिए फार्मूले में आपको वैल्यू पुटअप करनी है, सिंपल जो आपका फार्मूला होता है। तो यहाँ पर देखिए one minus ninety minus x plus one upon x is equal to one upon twenty हो जाएगा। तो जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये आपका क्या बनेगा, एक द्विघात समीकरण बनेगा। अब यहाँ से आप जब द्विघात समीकरण के आंसर निकालेंगे तो यहाँ पर दो आंसर आएंगे, एक आएगा x बराबर साठ, एक आएगा x बराबर तीस। तो यहाँ पर आपके दो आंसर आ गए। अब यहाँ पर बात आती है कि ये दोनों आ गए। अब विकल्प में चेक करते हैं कहीं दोनों तो नहीं दिए हुए हैं, एक बार चेक कर लेते हैं हम लोग विकल्प। तो यहाँ पर आपका ये रहा, देखिए तो यहाँ पर आपका कौन सा क्वेश्चन था आपका तेरह नंबर, तो यहाँ पर आपका तीस भी दिया हुआ है, साठ भी दिया हुआ है। अब यहाँ पर कौन सा लेंगे, तो यहाँ पर सिंपल सा दोस्तों बिल्कुल सरल सा है कि यहाँ पर देखिए आपका उत्तल लेंस है और उत्तल लेंस में आप वस्तु अधिकतर कहाँ रखते हैं, लेंस से दूर पर ही रखते हैं, तभी आपका प्रतिबिंब आपका बनता है जाके आपका वास्तविक। तो यहाँ पर आपका साठ सेंटीमीटर वाला लेना आपके लिए ज़्यादा उचित होगा। यदि तीस वाला लेंगे तो यहाँ पर आपका प्रतिबिंब हो सकता है कि आपका इधर आ जाए वस्तु के पीछे, तो वो आपको कंडीशन नहीं लगानी, आपको यहाँ पर इधर ही रखना है, इधर ही आपको आपको प्रतिबिंब रखना है, इधर आपको वस्तु रखनी है, इसलिए यहाँ पर साठ सेंटीमीटर वाला ज़्यादा सही रहेगा। तो यहाँ पर आपका बी नंबर विकल्प राइट हो जाएगा। अब देखिए चौदह नंबर में क्या बोला गया है, एक प्रदीप्त स्लिट उत्तल लेंस के सामने चालीस सेंटीमीटर की दूर पर रखी है। आगे क्या है, आगे है यहाँ पर लेंस की फोकस दूरी पंद्रह सेंटीमीटर है, तो पर्दे पर बनने वाले प्रतिबिंब का आवर्धन ज्ञात करना। तो यहाँ पर देखिए एफ का मान दिया है और यहाँ पर यू का मान दिया है, तो यहाँ पर आपको एम का मान ज्ञात करना, तो बिल्कुल आसान है। चौदह नंबर का देखिए कैसे सॉल्व करेंगे, वही आपको ईजी वाला फार्मूला लगाना है। देखिए यू का मान माइनस का चालीस हो जाएगा और एफ का मान यहाँ पर आपका पंद्रह सेंटीमीटर हो जाएगा क्योंकि उत्तल लेंस है। एम की वैल्यू ज्ञात करनी है तो यहाँ पर देखिए ये वाला फार्मूला लगाएंगे, तो ये वाला फार्मूला आपको पता है यू बराबर क्या होता है, one minus M upon M into F. तो अब देखिए इसको सॉल्व करते हैं, एफ का मान पंद्रह, यू का मान माइनस का चालीस, तो यहाँ पर आप क्रॉस मल्टीप्लाई कराएंगे तो यहाँ पर आपका माइनस का पच्चीस एम बराबर पंद्रह आ जाएगा। तो यहाँ से एम की वैल्यू ज्ञात करेंगे तो पंद्रह बटे पच्चीस जाएगी, इधर आपका माइनस लगा हुआ है। जब इसको कट करेंगे तो पाँच से कट करते हैं तो पाँच तीन पंद्रह पच्चम पच्चीस, तो यहाँ पर आपका माइनस का तीन बटे पाँच आ जाएगा। यही आपको ज्ञात करना था कि आवर्धन आपका कितना होगा। तो चौदह नंबर का यहाँ पर राइट आंसर जो होगा वह कितना होगा देखते हैं यहाँ पर। तो आपका माइनस का तीन बटे पाँच मतलब कि सी नंबर विकल्प आपका राइट होगा। तो उम्मीद है ये वाला भी समझ में आ गया होगा। अब देखिए पंद्रह नंबर में क्या बोला गया है, एक उत्तल लेंस की फोकस दूरी आपको बीस सेंटीमीटर दी गई है। उत्तल लेंस की फोकस दूरी पता है आपको, इससे वस्तु का दोगुना बड़ा वास्तविक प्रतिबिंब बन रहा, तो यहाँ पर आपका वास्तविक प्रतिबिंब बन रहा, तो वस्तु की लेंस से आपकी दूरी ज्ञात करनी है। तो देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे पंद्रह नंबर को।
तो चौदह, बारह, तेरह, चौदह, ये रहा पंद्रह। देखिए उत्तल लेंस है तो यहाँ पर आपका एफ का मान, एफ का मान कैसा होगा, प्लस का होगा, बीस सेंटीमीटर होगा। अब प्रतिबिंब आपका वास्तविक था और यहाँ पर दो गुना बना था तो एम का मान माइनस टू कर दिया, वास्तविक था तो इसलिए माइनस किया। अब यू की वैल्यू ज्ञात करनी है तो सिंपल जो फार्मूला हम लोग को ट्रिक वाला था वही वाला लगाएंगे, यू बराबर one minus M upon F into F. तो इससे सॉल्व करके निकालेंगे तो यहाँ से यू का मान कितना आएगा, माइनस का तीस सेंटीमीटर, और यही आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा। पंद्रह नंबर में आपको यू का मान निकालना था, तो यहाँ पर देखिए कौन सा विकल्प राइट होगा, यहाँ पर आपका शायद माइनस का तीस सेंटीमीटर आया था, तो यहाँ पर आपका पंद्रह का पंद्रह का आपका यहाँ पर ए नंबर विकल्प आपका राइट हो जाएगा, माइनस का तीस सेंटीमीटर। तो ये वाला भी आपको समझ में आ गया होगा। अब देखिए आगे दोस्तों जो सोलह नंबर क्वेश्चन है उसको आप सॉल्व करके यहाँ पर comment box में उसका आंसर बताएंगे। क्वेश्चन क्या है, एक उत्तल लेंस से पंद्रह सेंटीमीटर की दूर पर रखी वस्तु का चार गुना बड़ा प्रतिबिंब बनता है, तो यहाँ पर आपको उत्तल लेंस की फोकस दूरी ज्ञात करनी है। देखिए एम का मान कितना दिया हुआ है, चार, वो भी किसमें, माइनस में, क्योंकि वास्तविक प्रतिबिंब है, और उत्तल लेंस से पंद्रह सेंटीमीटर दूर पर रखी वस्तु, यू का मान आपको माइनस का पंद्रह दिया है, एफ की वैल्यू ज्ञात करनी है, तो वही वाला फार्मूला लगाना है जो मैंने अभी आपको लगा के बताया, तो इसको आपको सॉल्व करना है। चलिए तो आप सत्रह नंबर की ओर चलते हैं, क्या दिया गया है, दो लेंस जिनमें एक की फोकस दूरी पच्चीस सेंटीमीटर है, ये आपका उत्तल है, दूसरा जो दूसरे की फोकस दूरी माइनस की दस है, तो एक साथ रखा जाए तो संयुक्त लेंस की क्षमता, यहाँ पर आपको संयोजन वाला फार्मूला लगाना। देखिए पहले आपको टोटल फोकस दूरी ज्ञात करनी होगी। सत्रह नंबर में पहले क्या करना है आपको, देखिए एफ वन का मान आपको माइनस प्लस का पच्चीस दिया हुआ है क्वेश्चन में, और एफ टू का मान माइनस का दस दिया हुआ है। थोड़ा सा बैड क्वालिटी के लिए सॉरी बोलना चाहूँगा। एंड अब यहाँ पर आपको टोटल आपको फोकस दूरी ज्ञात करनी है ओवरऑल जो संयोजन के पश्चात प्राप्त होगी। तो क्या करेंगे, one upon F one plus one upon F two, तो एफ वन की जगह पच्चीस रखेंगे, एफ टू की जगह माइनस का दस, तो प्लस माइनस माइनस हो जाएगा। जब इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ से आपको कितना आएगा, माइनस का तीन बटे पचास। ये आ गई आपकी यहाँ पर एफ का वन अपॉन एफ का मान आया कितना, तीन बटे पचास माइनस का। तो यहाँ से एफ का मान निकालेंगे तो माइनस का पचास बटे तीन हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए, तो यहाँ से अब एफ की वैल्यू निकाल लिया, या फिर आप वन अपॉन एफ ही रहने दीजिए क्योंकि आपका फार्मूले में तो वन अपॉन एफ ही रहना है। तो यहाँ पर देखिए पी बराबर क्या होता है, हंड्रेड अपॉन एफ। तो यहाँ पर देखिए हंड्रेड को इसी तरह रख देते हैं। अब वन अपॉन एफ की वैल्यू कितनी निकाली है, माइनस की तीन बटे पचास, तो वो रख देते हैं। तो यहाँ से क्या होगा, पचास से सौ कटेगा दो बार में, तो यहाँ पर आपका माइनस का छः डायोप्टर आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ से आपका माइनस का छः डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो देखते हैं कौन सा राइट होगा। तो यहाँ पर आपका माइनस का छः डायोप्टर देख लेते हैं कौन सा राइट होगा। तो यहाँ पर आपका डी नंबर जो विकल्प है ये आपका राइट हो जाएगा, माइनस का छः डायोप्टर। अब यहाँ पर आगे क्वेश्चन है, किसी किसी बिंदु पर वस्तु का प्रतिबिंब बनाने के लिए आवश्यक किरणों की संख्या होती है। तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर दो किरणों की आवश्यकता होती है किसी भी वस्तु का प्रतिबिंब बनाने के लिए, एक जो आपकी प्रकाशिक केंद्र से होकर जाए, एक जो मुख्य अक्ष के समांतर चले। तो अठारह आपका क्या क्लियर हो गया। अब देखिए उन्नीस नंबर में क्या है, एक लेंस की फोकस दूरी, यहाँ फोकस आपको दूरी एफ दी गई है। एक दीप्त वस्तु का चित्र पर्दे पर एन गुना बड़ा प्रतिबिंब बनता है। एक दीप्त वस्तु का चित्र पर्दे पर आपका एन गुना बड़ा बनता है। तो पर्दे की लेंस से दूरी ज्ञात करनी है, मतलब कि जो आपका प्रतिबिंब बन रहा है उसकी लेंस से दूरी ज्ञात करनी है। तो इसमें दोस्तों जो आपके विकल्प दिए गए हैं वह सभी विकल्प आपके रॉन्ग हैं, कोई भी आपका विकल्प राइट नहीं है। यहाँ पर आपके दो विकल्प आ सकते हैं, एक जो मैंने बताया हुआ है, दूसरा जो आपको थोड़ा हिंट दूंगा तो आप अपने हिसाब से भी कर पाएंगे। तो यहाँ पर देखिए, तो यहाँ पर हमको ज्ञात किसका वैल्यू करना है, यहाँ पर v का मान ज्ञात करना। देखिए v के मान के लिए एक फार्मूला हमको पता है, मैंने आपको ट्रिक वाला बताया था, आप इसको निकाल भी सकते हैं, one up, one minus M upon F, वो वी बराबर one minus M into F, ये आपका फार्मूला था जो मैंने आपको यहाँ पर बताया था, किसमें आपको थ्योरी वाले पार्ट में बताया था। तो यहाँ पर देखिए अब m का मान कितना है, n मतलब कि n गुना है, तो v बराबर कितना हो जाएगा one minus n into F. तो यहाँ पर v की मान कितना हो जाएगा one minus n into F. तो एक तो आपका ये राइट हो गया। अब यहाँ पर आपको क्वेश्चन में ये नहीं क्लियर किया गया है कि कौन सा आपका लेंस है, तो ये तो क्लियर नहीं किया गया। यदि हम लोग यहाँ पर उत्तल मानेंगे तो उत्तल जब आपको मानते हैं तो आपको पता है एफ का मान यहाँ पर प्लस का ही रहता है, तो ये आपका इसी तरह रहेगा। अब यहाँ पर जब आप अवतल मानेंगे तो यहाँ पर आपका यहाँ पर आपका एन माइनस वन या फिर आपका एन प्लस वन हो जाएगा। आप सॉल्व करिएगा तब आप ग्रुप पर भेजिएगा। वहाँ पर देखिए आपको यू का मान भी माइनस लेना पड़ेगा, तो उसमें आपका काफ़ी है, तो आप ये वाला कर लीजिए, आपका दोनों सही हो जाएगा। कोई भी आप आंसर दीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको डिफाइन नहीं किया गया कि यहाँ पर आपको किसकी वैल्यू, ये आपका उत्तल लेंस है कि अवतल लेंस है, तो यहाँ पर आपका ये वाला आपका राइट हो जाएगा। तो और आपके जो विकल्प दिए गए हैं वह आपके पूरे सभी विकल्प गलत हैं, कोई भी आपका विकल्प सही नहीं है, शायद मिसप्रिंट हो गया है। तो देखिए अब यहाँ पर बीस नंबर में है, यहाँ पर लेंस के दोनों गोली पृष्ठों के वक्रता केंद्र को मिलाने वाली रेखा। तो देखिए लेंस आप कोई भी ले लीजिए, चाहे उत्तल लीजिए चाहे अवतल। पहले देखिए उत्तल लेते हैं, तो ये आपका एक गोली पृष्ठ हो गया, इसका वक्रता केंद्र मान लेते हैं यहाँ पर होगा। एक ये गोली पृष्ठ हो गया, इसका वक्रता केंद्र कहाँ होगा, यहाँ पर। तो इन दोनों रेखाओं को मिलाने वाली रेखा क्या बोलते हैं, मुख्य अक्ष बोलते हैं। ये हो गया उत्तल लेंस के लिए। अब अवतल के लिए देखते हैं, ये हो गया अवतल के लिए, इसका यहाँ पर होगा, इधर ये आपका अवतल के लिए, इसका यहाँ पर होगा। दोनों के यहाँ पर जो मिलाते हैं वह क्या होते हैं, मुख्य अक्ष ही होता है। तो यहाँ पर आपका बीस का बी नंबर विकल्प राइट हो जाएगा। इस तरह दोस्तों मैंने देखिए इस वीडियो में आपके बीस क्वेश्चन कवर करा दिए हुए हैं। अगले वीडियो में बाकी के जितने भी बचे हुए क्वेश्चन हैं उनको कवर कराऊंगा। तो उम्मीद है दोस्तों वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो काफ़ी लंबा भी हो गया है, तो यदि आपको वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैथ के लिए हमारे दूसरे चैनल अनिल जी टेक्नो को भी सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।